I am Neetu Gupta, your science teacher from Gyandeep Senior Secondary Public School, Shikohabad. पिछली वीडियो में हमने क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट जो आपका चैप्टर फर्स्ट है उसके टू पार्ट कंप्लीट किए, जिसमें कि हमने क्रॉप्स और टाइप्स ऑफ क्रॉप्स और basic practice of crop production के बारे में बताया था। आज हम हम उसका थर्ड पार्ट इरिगेशन कंप्लीट करेंगे और और अदर नेक्स्ट पार्ट को कंप्लीट करेंगे इस वीडियो में। So let's start irrigation. Students, irrigation means the process of supplying water to crop plants in the field, यानी कि प्लांट्स को वाटर सप्लाई करना is called irrigation. Okay students, traditional method क्या यूज़ करते हैं हम इरिगेशन में? फर्स्ट इज मोट। मोट यानी कि पुली सिस्टम। पुली सिस्टम में फार्मर्स क्या करते हैं, कुएँ में जो वेल है हमारी, वेल में पुली के ऊपर रोप को ड्राइव करते हैं। एक सिरे पर उसके कंटेनर, बड़ा सा कंटेनर बांधते हैं और दूसरा सिरा उनकी बुलक्स, बफेलो या किसी अदर एनिमल से बांध देते हैं, जिससे कि वो उसे ड्राइव कर सके, खींच सके। जो बकेट जो है उस आपकी जब कुएँ में जाती है तो उसको जो रस्सी से उसको खींचा जाता है और फार्मर उसको निकाल कर अपने पौधों में पानी डाल देता है। नेक्स्ट आता है आपका चैन पंप। चैन पंप में क्या होता है कि टू व्हील्स, वन व्हील्स और two wheels, two wheels use किए जाते हैं। एक व्हील्स को हम जो लोअर सोर्स है वाटर का उसमें हम यूज़ करते हैं, लोअर सोर्स में यूज़ करते हैं, लगा देते हैं वाटर को, चैन उसके व्हील्स को लगा देते हैं और जो आपका दूसरा व्हील है उसको हम अपर लेयर यानी कि फील्ड पर लगाते हैं। दोनों व्हील को हम चैन से जॉइंट करते हैं और चैन पर हमारे कई सारे कंटेनर बंधे होते हैं। जब इस के हैंडल को जब इसके हैंडल को चलाया जाता है तो ये चैन रोटेट होती है इस व्हील पर और ऊपर नीचे आती है, जिससे कि कंटेनर हमारे नीचे जाकर वाटर फिल करके ऊपर आकर वो खेतों में पानी को डालते हैं, उड़ेलते हैं। इस तरह से चैन पंप का कार्य होता है। नेक्स्ट आपका आता है ढेकली। ढेकली ढेकली में क्या करते हैं, ढेकली में सैलो वेल यूज़ किया जाता है, यानी कि ऐसा कुआँ जो गहरा नहीं होता, उसमें हम बीम के द्वारा, एक लकड़ी का बीम होता है उसके द्वारा हम पानी खींचते हैं। इसकी लकड़ी के एक सिरे पर हम बकेट को बांध देते हैं और दूसरे सिरे को हम भारी वजन से बांधते हैं। जब हम इस भारी वजन को खोलते हैं तो जो बकेट है वो नीचे हमारी गिर जाती है पानी में और पानी उसमें भर जाता है। और जब इसको हम नीचे गिराते हैं भारी वजन डालकर तो बकेट जो है हमारी ऊपर आ जाती है और उसको फार्मर्स निकाल कर पानी अपने खेतों में डाल देते हैं। तीसरा आपका आता है रहट सिस्टम। रहट सिस्टम में Water is drawn out from a well. पानी जो है एक वेल से निकाला जाता है। इस मेथड में एक लार्ज व्हील होता है जो कि एक्सल पर, जो वेल के जो माउथ पर, मुंह पर जो एक्सल लगा होता है उस पर लगा होता है। और लॉन्ग बेल्ट, एक लंबी सी बेल्ट, बहुत many many small metal pots उस पर लगे होते हैं। इसकी परिधि पर सरकमफ्रेंस में लगी होती है बिग व्हील पर, विच जो कि मूव होता है ओवर the wheel, जो कि आपकी बेल्ट जो है व्हील के चारों तरफ मूव होती है जब आपका व्हील चलता है। The lower जो एंड है, जो एंड सिरा है इसका, उस पर जो लॉन्ग बेल्ट है जिसमें पॉट, पॉट लगे होते हैं, जब वो नीचे की तरफ जाती है तो वो पानी में डिप होती है और पानी उसमें भर जाता है। और जिसको कि बड़े जो व्हील है उसको जो चला, कौन चलाता है, एनिमल चलाते हैं, जैसे कि आपका बफेलो है, आपका कैमल है, ऑक्स है, वो सभी चलाते हैं। इसको राउंड राउंड घूम कर इसको टर्न करते हैं, घुमाते हैं, जिससे कि जो है वो ऊपर नीचे घूमता है, सरकमफ्रेंस में परिधि में घूमता है, जिससे कि जो हमारा बकेट हैं, जो कंटेनर हैं, वो पानी से भरकर ऊपर आते हैं और उसको वो पानी डालते हैं। अपनी जो नली बना दी जाती है, नाली बना दी जाती है, उसमें पानी आ जाता है। ये तो रही हमारे ट्रेडिशनल मेथड ऑफ इरिगेशन, जो कि जिसमें कि लेबर बहुत खर्च होती है फार्मर्स की, और इसके अलावा टाइम भी बहुत खर्च होता है। इस टाइम और लेबर से बचने के लिए आजकल हम यूज़ करते हैं the use of pumps. Pumps को यूज़ करते हैं फॉर इरिगेशन, इरिगेशन करने के लिए। जैसा कि पिक्चर में आपको दिखाया गया है, एक ट्यूबवेल है जिसको कि हम पास की नदी में या आपका स्ट्रीम्स है या लेक्स है, पॉन्ड्स है, उसमें से हम पानी को उठाते हैं पंप के द्वारा, और पंप जो है हमारी इलेक्ट्रिसिटी के द्वारा चलती है। लेकिन आजकल हम अंडरग्राउंड वाटर भी पंप के द्वारा निकाल कर यूज़ करते हैं फॉर इरिगेशन। ये सभी लोग, ये सभी जो हैं आपका ये, ये जो पंप है वो इलेक्ट्रिसिटी चलता है, तो इसमें भी पानी बहुत ज़्यादा खर्च होता है। तो आजकल हम कई सारे दो मॉडर्न मेथड हैं उसको हम इरिगेशन में यूज़ करते हैं। नंबर फर्स्ट आपका है इस स्प्रिंकलर सिस्टम और दूसरा है आपका ड्रिप सिस्टम। इस स्प्रिंकलर सिस्टम आपको दिख रहा है। स्प्रिंकलर सिस्टम में क्या होता है कि एक मेन पाइपलाइन होती है जो कि फील्ड में बिछी होती है, परपेंड और उसके ऊपर परपेंडिकुलर पाइप लगे होते हैं एक रेगुलर इंटरवल्स पर। उसके ऊपर टॉप पर रोटेटिंग नोजल्स लगी होती है जो कि घूमती है, और जब उसमें पानी सप्लाई होता है तो इस नोजल्स के घूमने पर रेगुलर इंटरवल पर पानी का छिड़काव होता है, स्प्रिंकलर होता है, स्प्रिंकल होता है क्रॉप पर, it as it is raining, जैसे बरसात हो रही है, इस तरह से उसका पानी का छिड़काव होता है। और स्प्रिंकलर सिस्टम वहाँ यूज़ किया जाता है जहाँ पर सैंडी सॉइल है या फिर वाटर सफिशिएंट अवेलेबल नहीं है, तो हम वहाँ पर इस स्प्रिंकलर सिस्टम को यूज़ करते हैं।
ना नेक्स्ट आता है आपका ड्रिप सिस्टम। ड्रिप सिस्टम में नेटवर्क बिछा होता है फील्ड पर पाइपलाइन का, जिसमें छोटे छोटे छिद्र होते हैं और वाटर छेद से जो वाटर है, water falls directly near the roots, सीधे वाटर जो है रूट्स में गिरता है ड्रॉप बाय ड्रॉप, जिससे कि जो पानी जो रूट के आसपास की जो सतह है, सरफेस है, वो उस पानी को एब्जॉर्ब कर लेती है। इससे water is not wasted, water waste नहीं होता है। और boon in regions where availability of water is poor, boon मतलब हमारे लिए वरदान है ऐसे ऐसे क्षेत्र के लिए, ऐसे रीजन के लिए जहाँ पर वाटर बहुत ही पुअर मात्रा में अवेलेबल है, यानी कि वाटर बहुत ही कम मात्रा में अवेलेबल है, उसके लिए ड्रिप सिस्टम एक वरदान के रूप में होता है। तो ड्रिप सिस्टम से क्या होता है, प्लांट्स को ड्रॉप बाय ड्रॉप पानी मिलता है, जिससे वाटर वेस्ट नहीं होता। और दूसरा आपका वाटर जो है हमारा उसके उस क्षेत्र में पानी उसको अवेलेबल हो जाता है जिससे जहाँ पर पानी बहुत ही कम होता है, अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर बहुत ही कम है। Okay students, now now we will discuss removing the weeds. Weeds को रिमूव करना, हमने प्लांट को सो कर दिया, प्लोइंग द फील्ड, हमने फील्ड को तैयार कर दिया, प्लांट सीड को सो कर दिया, उसके बाद हमने उसमें इरिगेशन भी किया। अब हमारी क्या हुआ, जो प्लांट है वो हमारा बड़े हो गए, प्लांट बड़े हो गए तो हमारा क्या होगा, उसमें वीड्स भी उत्पन्न हो जाएंगी। वीड्स क्या होता है, वीड्स अनवांटेड प्लांट होते हैं, unwanted plant which grow along with a cultivated crop are called weeds. मतलब कि अनवांटेड प्लांट जो हम चाहते नहीं हैं, ऐसे प्लांट हमारे क्रॉप के साथ उत्पन्न हो जाते हैं, उन्हें हम कहते हैं वीड्स। तो उनको भी रिमूव करना है हमको, जिससे कि क्या हो, हमारी क्रॉप का प्रोडक्ट क्रॉप का प्रोडक्शन बहुत अच्छा हो। तो the process of removing weeds, मतलब कि वीड्स को निकालना is called weeding, उसे हम कहते हैं वीडिंग। जो प्रोसेस हम वीड्स को निकालने में यूज़ करते हैं उसको हम बोलते हैं वीड्स। और वीड्स क्या होते हैं, अनवांटेड प्लांट होते हैं। तो वीड्स क्या करते हैं, कम्पीट करते हैं, कॉम्पीट करते हैं विद क्रॉप प्लांट्स, यानी कि वो क्रॉप प्लांट्स जैसे कि क्रॉप्स जो हैं हमारी धरती से न्यूट्रिएंट्स दे रही हैं, सॉइल्स पानी ले रही हैं और कई सारे मिनरल्स को भी ले रही हैं, सनलाइट ले रही हैं, फर्टिलाइज़र ले रही हैं। तो जो वीड्स है वो भी क्रॉप प्लांट के साथ लेंगे क्योंकि वो भी उगे हुए हैं साथ साथ, तो जिससे क्या होगा, वो भी उनकी जो क्रॉप प्लांट्स को अपेक्षा वीड्स को फर्टिलाइज़र मिल जाएगा। तो जिससे कि क्या होगा, वीड्स जो हैं एब्जॉर्ब करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे कि क्रॉप्स प्लांट की प्रोडक्शन कम हो जाएगी। तो रिमूविंग बाय पुलिंग देम, हम इसको कैसे रिमूव कर सकते हैं? Now first हम रिमूव कर सकते हैं by pulling them out with hand, या तो हम उसको हैंड से उखाड़ें।
या फिर removing by use a trowel और खुर, खुरपा, this one खुरपा, ई पी ए, खुरपा, खुरपी से हम इसको निकालें। या फिर destroying them by spraying weedicides. तो यार हम हैंड से निकालेंगे तो क्या होगा, वीड्स, अब पहले तो वीड्स के एग्जाम्पल क्या होते हैं, कौन कौन सी वीड्स उत्पन्न हो जाती हैं आप, आपके पास। हमारे पास कई सारी वीड्स उत्पन्न हो जाती हैं हमारे खेत में, जैसे कि हमारा जवी है, एक हमारा होता है जवी, ये भी हमारी एक प्रकार की वीड्स है। और दूसरा आपकी होती है ग्रास, घास भी उगाती है कुछ मात्रा में। ओके, अगर छोटा सा फील्ड होगा तो हम उसको उखाड़ सकते हैं धीमे धीमे करके, लेकिन बड़ा सा फील्ड है तो इतनी सारी घास को हम अपने हैंड से कैसे उखाड़ सकते हैं, तो उसको हमें टाइम लगेगा। और अगर वो हैंड, अगर हम उसको उखाड़ें तो अगर हमने उसको जड़ समेत नहीं उखाड़ा तो वो क्या होगा, फिर से उगाएगी, फिर से बड़ी हो जाएगी। तो कभी-कभी क्या होता है कि अपने प्लांट को हम, वैसे तो जो वीड्स है वो हमारी उखड़ जाती है अगर हम उसको प्लो करते हैं, तब भी कुछ वीड्स हमारी ऐसी होती हैं जो उखड़ने के बाद भी फिर से उगाती हैं, जैसे जावी है, ग्रास है, एमरेंथस है, एमरेंथस है जिसे हम चौलाई भी बोलते हैं। नेक्स्ट आपका है चीनोपोडिया, चीनोपोडिया जिसे हम बथुआ भी बोलते हैं, चीनोपोडियम या बथुआ। ओके, इस तरह से कई सारी हमारे पास वीड्स उगाती हैं। इसको हम हैंड से भी उठा, उखाड़ सकते हैं। अगर छोटा फील्ड होगा तो हम हैंड से उखाड़ सकते हैं, लेकिन हमें उसको जड़ समेत उखाड़ना है, यानी कि जड़ भी उसकी उखाड़नी है जिससे वो दोबारा से री अपियर ना हो सके। तो removing by using a trowel by khurpa, और हम खुरपा भी यूज़ करते हैं, जिसमें खुरपा K H U R P A R A P A, खुरपा, खुरपा भी यूज़ करते हैं। खुरपी से क्या होता है, हम उसको जड़ समेत उखाड़ सकते हैं। इसके अलावा destroying them by spraying weedicides, weedicides भी यूज़ करते हैं। तो वीडिसाइड्स से क्या होता है, वीडिसाइड्स एक केमिकल है which are used to kill weeds, जो कि हम, जिसको कि हम वीड्स को समाप्त करने के लिए हम यूज़ करते हैं इन the field. और जब हम वीडिसाइड को यूज़ कर, करते हैं तो वीडी उसे हम बोलते हैं इस in the field weeding. Okay, now some of the common weedicide, हमारे पास कुछ कॉमन वीडिसाइड हैं जिसे हम बोलते हैं आपका two four D. Okay, now जैसे टू फोर डी, ये भी आपका एक वीडीसाइड है। नेक्स्ट आपका है एम सी पी ए, ये भी एक वीडीसाइड का नेम है। और एक आपका है butachlor, this one buta this one weedicide, ये भी एक प्रकार का वीडीसाइड्स है जिसको हम यूज़ करते हैं खेतों में। तो वीडीसाइड क्या करते हैं, किल करते हैं, डिस्ट्रॉय करते हैं द वीड्स को, वीड्स को, but do not damage the man, लेकिन मैन क्रॉप, जो मैन क्रॉप है उसको डैमेज नहीं करते। तो वीडीसाइड्स स्प्रे किया जाता है क्रॉप पर, फील्ड पर। कभी कभी बाय हैंड, हैंड से भी यूज़ हम इस वीडीसाइड को स्प्रे करते हैं, लेकिन हमें वीडीसाइड स्प्रे करते समय ये ध्यान रखना चाहिए कि हमें हमारे अंदर वो ना जा पाए, इसलिए हमें अपना फेस को, अपने मुंह को, अपने फेस को, अपनी नोज़ को कवर करके रखना चाहिए, जिससे कि वो ब्रीदिंग इनहेलिंग में वो उसके वो ना जा पाए, जिससे कि हमारी इनहेलिंग के कुछ प्रॉब्लम्स जो हमारी जो लंग्स हैं उनको वो डैमेज ना कर सके। तो वीडीसाइड को यूज़ करने के लिए हमें अपने फेस को कवर करना चाहिए, तभी हमको उसको मशीन से या बाय हैंड हमको हम स्प्रे कर सकते हैं वीडीसाइड्स को। Now next आपका पॉइंट है हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग को हम हार्वेस्टिंग जब हमारी हमने प्लांट को प्लो कर दिया, हमने आपका भी सीड सो कर दिया, हमने इरिगेट कर दिया उसको, उसके बाद हमारा जो प्लांट है वो मैच्योर हो गया, वीडीसाइड्स को हटा दिया हमने, रिमूव कर दिया वीडीसाइड वीड्स को, वीडिंग वीडिंग कर दी हमने। उसके बाद क्या हुआ, अब जो हमारी क्रॉप है वो क्या हो गई, मैच्योर हो गई। Cutting of crop after it is mature, जब मैच्योर हो गई क्रॉप तो हम क्या करेंगे, उसको कटिंग करेंगे। कटिंग करने करेंगे तो उसे हम क्या बोलेंगे, हार्वेस्टिंग, यानी कि cutting of crop after it is mature. जब मैच्योरिंग के बाद हम उस कटिंग करते हैं तो उसे हम बोलते हैं हार्वेस्टिंग। और हार्वेस्टिंग को हम डन किस करते हैं, डन मैनुअली, या तो मैनुअली करें बाय सिकल, ये आपका सिकल है, this is our tools for harvesting. या तो मैनुअली इसको हार्वेस्टिंग करें सिकल के द्वारा या बाय अ मशीन, हम मशीन के द्वारा भी कर सकते हैं जिसे हम बोलते हैं हार्वेस्टर। ओके, हार्वेस्टर को भी यूज़ कर सकते हैं। अब हार्वेस्ट हम जब कर लेंगे, यानी कि हार्वेस्टर को यूज़ कर, करके हमने कटिंग कर दी, gathering of the mature food crop is called harvesting होता है। जब हमने हार्वेस्टिंग हार्वेस्टर को यूज़ करके जब हमने उसकी कटिंग कर ली तो उसके बाद क्या होगा, वो जो आपकी जो क्रॉप है वो आपकी जो आपके पास जो ग्रेन्स आया वो उसके साथ वो उसमें आउटर कवरिंग होगी, यानी कि उसमें भूसा भी होगा, डंडियाँ भी होंगी, आपकी स्टिक भी होंगी, और आपका जो जो सीड्स है वो आउटर कवरिंग उसके ऊपर आउटर कवरिंग होगी जिसे हम बोलते हैं साफ चाफ चाफ बोलते हैं। तो उस चाफ को निकालना, the process of beating out the grains from the harvested crop, जब हमने हार्वेस्टेड क्रॉप को हम बीट करेंगे उससे हमें साफ ग्रेन्स निकालना is called threshing, उसे हम बोलेंगे थ्रेसिंग। तो हमें हार्वेस्टिंग के बाद क्या करना है, थ्रेसिंग करना है। Okay, the process of beating out the grain from the harvested crop plant is called threshing. Threshing को हम आपका कभी-कभी क्या करते हैं कि हमने ग्रेन्स लिया, कई सारा ग्रेन्स लिया और उसके ऊपर हमने एनिमल्स को छोड़ दिया, तो एनिमल्स जब उसके ऊपर चलेंगे तो क्या होगा, उसको दबाएँगे अपने पैरों से, जिससे कि क्या होगा, उसके जो छिलके हैं ऊपर की जो आउटर कवरिंग है वो ढीली हो जाएगी और उससे वो रिमूव हो जाएगा। और उसको जब जो भूसा उसके अंदर आ गया, जब हमारा ग्रेन्स अलग हो गया, उसके बाद हम क्या करेंगे, विनोइंग करेंगे। क्या करेंगे, या तो हम मशीन से करेंगे इसको थ्रेसिंग को, या फिर अपने एनिमल्स से करवाएँगे, जिससे एनिमल्स उसको दबाएँगे अपने पैरों से, जब उसके ऊपर चलेंगे तो क्या होगा, उससे चाफ जो है अलग हो जाएगा, ब्रेकअप हो जाएगा और ग्रेन्स निकल आएँगे बाहर। इसके अलावा हम थ्रेसर भी यूज़ करते हैं। थ्रेसर मशीन है जिसको हम यूज़ करते हैं इस, इस प्रोसेस के लिए। Okay, now the process of separating grains from chaff chaff and hay. जब हम थ्रेसिंग कर रहे हैं तो उसके अंदर चाफ भी होगा, हे भी होगा और हमारा ग्रेन्स भी होगा, यानी कि तीनों चीज़ें एक साथ आ गई। अब हमें क्या करना है, उसको हमारा जो साफ ग्रेन्स है उसको अलग करना है और हे और चाफ को अलग करना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, विनोइंग मेथड अपनाते हैं। The process of separating grains from chaff and hay with the help of wind, हवा के द्वारा, is called winnowing, उसे हम बोलते हैं विनोइंग। ठीक है, विनोइंग को हम मैनुअली भी करते हैं और कभी-कभी हम मशीन के द्वारा भी करते हैं। मैनुअली हम करते हैं ऐसे हैं कि हमने ऊपर से हम इसको ग्रेन्स को ऊपर से डालते हैं तो क्या होता है, जो भारी होता है ग्रेन्स के जो सीड्स हैं वो भारी होते हैं, तो जिससे कि वो नीचे की तरफ बैठ जाते हैं। हमने एक सूप लिया और उसमें बहुत सारा ग्रेन्स ले लिया, जब हम उसको फटकेंगे तो क्या होगा, ग्रेन्स तो नीचे गिरेंगे और जो आपके वो है, आपके हे है, जो चाफ है, वो आपका दूर जाके गिरेगा। इस तरह से हम उसको विनोइंग करते हैं। ओके, अब जब हमारा हमने विनोइंग किया, इसी तरह से थ्रेसिंग और विनोइंग और हार्वेस्टिंग जब हम एक ही मशीन से करते हैं तो उसे हम बोलते हैं कंबाइन, उसे बोलते हैं हम combine. A combine is a huge machine. Combine क्या है, ह्यूज मशीन है जो कट करती है the standing serial crop, जो खड़ी हुई क्रॉप को, जो कि वीट आपकी फील्ड में लगा हुआ है, खड़ा हुआ है, उसको हमने हार्वेस्ट भी नहीं किया अभी, तो जो हार वो हार्वेस्ट भी करेगी, थ्रेसिंग भी करेगी और सेपरेट भी करेगी। ये तीनों काम जब एक मशीन के द्वारा होते हैं तो उसे हम बोलते हैं कंबाइन। ओके, तो हम इसको कैसे लिखेंगे? A combine is a huge machine which cuts the standing cereal crop like wheat in the fields, thresh, threshes it and separate the chaff from grain in one operation. यानी कि एक ही ऑपरेशन में उसको हार्वेस्टिंग भी करनी है, थ्रेसिंग भी करनी है, विनोइंग भी करनी है, तो वो एक मशीन को यूज़ करेगा कंबाइन को, और वो सारे तीनों कामों को कर लेगा। इसके अलावा जब हम, जब हमारे यहाँ पे क्या होता है, हार्वेस्टिंग जो कंबाइन है, कंबाइन से क्या होता है, कंबाइन के जिस तरह से एडवांटेज हैं, वो एक ही मशीन से सारे काम कर रही है, तो कहीं ना कहीं पर उसके क्या होता है, डिसएडवांटेज भी है। डिसएडवांटेज क्या है कि कंबाइंड मशीन से क्या होता है, ऊपर ऊपर का जो हमारा अनाज है, जैसे हमने ये अनाज है ऊपर ऊपर का तो कट जाता है और नीचे का जो डंडियाँ हैं, स्टिक है, वो रह जाती हैं। तो कभी-कभी फार्मर्स क्या करता है उसमें, उस जब डंडियाँ नीचे रह गई तो उसमें क्या करते हैं, वो उसको बर्निंग करते हैं, burning of stubs of crop plants. तो जो करते हैं तो क्या होता है, फील्ड में जब इस तरह से, इस तरह का वर्क वो करते हैं, बर्निंग करते हैं उसकी, तो क्या होता है, पॉल्यूशन फैलता है, एयर पॉल्यूशन होता है। इसके अलावा burning of stubs in the field may cause accident, कभी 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 एक्सीडेंटल फायर लग जाती है। और इसके अलावा इससे क्या होता है, डिसएडवांटेज और क्या है इसके अलावा, जब इससे हम काम कर रहे हैं तो उससे जो हमारा जो भूसा है वो कम निकलेगा, यानी कि जो कैटल के चारा निकलता है, फोडर निकलता है, वो बहुत ही कम निकलता है, कम मात्रा में निकलता है इससे कंबाइन को यूज़ करने से। अब ना आता है आपका हार्वेस्टेड फेस्टिवल। हार्वेस्ट फेस्टिवल क्या होता है, जब वैन तक जो क्रॉप है जो मैच्योर हो गई, हमारी रेडी हो गई हार्वेस्टेड के लिए, तो फील्ड कैसा लगता है हमारा, गोल्डन येलो जाता है। तो ये जो गोल्डन येलो हो जाता है तो ये साइट ऑफ गोल्डन, जो गोल्डन के दृश्य लगता है फील्ड का, वो बहुत ही सुंदर होता है, मनभावन होता है फार्मर्स के लिए, उनके हार्ट को आनंद देता है। तो ये period of, period of harvested, harvest is great joy, बहुत ही आनंद का होता है, हैप्पीनेस का होता है फार्मर के लिए। इसलिए जो मैन और वुमेन जो फार्मर्स होते हैं उस फेस्टिवल को अपनाते हैं और करते हैं। ये पोंगल, बैसाखी, होली, नवन्या एंड बिहू। बिहू हमारा किसका, आसाम का है, आसाम का फेस्टिवल है। इस तरह से कई सारे फेस्टिवल जो फार्मर्स हैं वो मनाते हैं। ना नेक्स्ट आता है आपका, जब हमने हार्वेस्ट कर लिया, हमने फ्रूट ग्रेन्स को कलेक्ट कर लिया, अपने साफ कर, विनोइंग कर ली, थ्रेसिंग कर ली, साफ कर लिया हमने। अब आता है उसका हम स्टोरेज कैसे करें फूड का, फूड ग्रेन्स का स्टोरेज सबसे बड़ी समस्या होती है स्टोरेज ऑफ फूड ग्रेन्स। तो जब हमने फ्रेश फूड ग्रेन्स निकाल लिया हार्वेस्टिंग से, तो उसमें मॉइस्चर भी होता है कई सारा, तो हमें उसको रिक्वायर, उसकी वो होती है उसको सेफ स्टोरेज करने की, जिससे कि उस पर कोई मॉइस्चर ना अटैक कर सके, इंसेक्ट अटैक ना कर सके, रैट चूहे भी ना खा सके और माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी अटैक ना कर सके। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, स्टोरेज के लिए पहले हम ड्राइड ड्राई करते हैं सनशाइन में, यानी कि सूरज की रोशनी में उसको सुखाते हैं और उसको स्टोर करते हैं ग्रेन्स इन जूट बैग। आपने कभी कभी देखा हो कि आपकी मम्मी भी, मदर भी क्या करती हैं, जब ग्रेन्स को गेहूँ वगैरह को सुखाती हैं, उसके बाद उसको ड्रम में रखती हैं और नीम की पत्तियाँ डालती हैं। नीम, सूखी हुई नीम, ड्राई नीम को यूज़ करती हैं, ड्राई नीम डालती हैं, जिससे कि उसमें इंसेक्ट ना लगे और मॉइस्चर भी ख़त्म हो जाए, माइक्रो ऑर्गेनिज्म ना लगे। इसी तरह से हमने ड्राइड किया उसको, हमने स्टोर किया ग्रेन्स को जूट बैग में, जिसे हम गैनी बोलते हैं, या फिर मेटेलिक बिन्स में हम उसको यूज़ करते हैं, मेटेलिक बिन्स में। और उसमें हम क्या करते हैं, कभी कभी जो हम इंसेक्टिसाइड भी डाल देते हैं, उसके अंदर दवा भी डाल देते हैं। इसके अलावा हम उसमें नीम की पत्तियाँ भी डाल देते हैं। और जब हमको बहुत बड़ी मात्रा में उसको स्टोर करना पड़ता है, तब हम उसको सुखाकर और जूट बैग में हम कलेक्ट करते हैं। तो हमारे यहाँ जब जब गवर्नमेंट एजेंसी है, जैसे लाइक गवर्नमेंट एजेंसी भी कुछ होती हैं जो कि फार्मर से बड़ी मात्रा में फूड ग्रेन्स को कलेक्ट करती हैं, जैसे हमारा F C I. F C I को हम बोलते हैं फ़ूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। जब फ़ूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, जब इसको एफ सी आई जो है फार्मर से अनाज को प्राप्त करती है बहुत लार्ज स्केल पर और उसको स्टोर करती है गोदामों में, जूट बैग में, जैसे आपको दिख रहा है, या फिर और दूसरा एक, एक, एक तरीका है फूड को स्टोरेज करने का, फूड ग्रेन्स को, ये है आपका सिलोज, जिसे बोलते हैं सिलोज, जिसमें कि बड़े बड़े कंटेनर होते हैं, मेटल बिन्स होती हैं, सिलेंडर के रूप में होती हैं, इनमें स्टोर कर सकते हैं। और ये हमारा जूट बैग में स्टोर करके गोदामों में यूज़ करते हैं। लेकिन हमारा जो गोदामों में हम जो यूज़ करते हैं, आपके जूट बैग को हम यूज़ करते हैं, तो जूट बैग में हमारी एक तो डिसएडवांटेज भी है और एडवांटेज भी है। डिसएडवांटेज क्या है कि इसमें क्या होता है, अनाज ख़राब भी हो सकता है। कभी कभी बहुत दिनों तक रखा रखा अनाज ख़राब हो जाता है, मॉइस्चर लग जाता है उसके अंदर, रेट्स ख़राब कर देते हैं। और एडवांटेज ये है कि इनको ट्रांसपोर्ट करने में हमको सुविधा होती है, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में सुविधा होती है। सिलोज क्या होता है, इन एडिशन एडिशन मतलब गनी बैग की तरह ही ये storing food grains, food grains को स्टोर करने का एक तरीका होता है ग्रेन सिलोज, जो कि आजकल जिसको कि बड़े पैमाने पर हम इसको यूज़ करते हैं। ग्रेन सिलोज है इसलिए प्रोटेक्ट करता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, रैट से, इंसेक्ट से फूड ग्रेन्स को, ठीक है। इसको हम बोलते हैं ग्रैंडीज, जहाँ पर कि हम ग्रेन्स को कलेक्ट करते हैं, जहाँ पर हम अपने ग्रेन्स को कलेक्ट करते हैं उसे हम बोलते हैं ग्रैनरीज, ठीक है। इसमें हम ड्राइड नीम डालते हैं, लीव्स, ड्राइड नीम लीव्स, जिससे कि हमारा फूड पर, फूड ग्रेन्स पर कोई मॉइस्चर या इंसेक्ट कोई ना लग सके। ओके, अभी हमने पढ़ा फ़ूड फ्रॉम प्लांट्स, हमें प्लांट्स से जो फ़ूड प्राप्त होते हैं उसका हमने कल्टीवेशन पढ़ा। उसके बाद हम पढ़ते हैं फ़ूड फ्रॉम एनिमल्स, हमें एनिमल्स से ही फ़ूड प्राप्त होता है। तो एनिमल्स को भी हम रियर करते हैं, पालते हैं अपने फ़ूड के लिए। तो कुछ एनिमल्स जैसे हमारे एनिमल्स जो हैं हमारे दो टाइप्स के होते हैं। एक तो हम मिल्क देने वाले जो हम जिससे हमें दूध मिलता है, और दूसरा ऐसे एनिमल जिनसे हमें मीट और एग मिलता है। तो animal also provide many kinds of food, यानी कि मिल्क है आपका, आपकी मीट है, आपका चीज़ है, आपकी एग है, इस तरह कई सारे फूड्स आपको मिलते हैं एनिमल से। तो पीपल इन कोस्ट, जो कोस्टल एरिया में जो लोग रहते हैं वो वो क्या ज़्यादातर पसंद करते हैं, फ़िश को खाना पसंद करते हैं, क्योंकि फ़िश क्या है हमारी हाईली न्यूट्रिशन होती हैं और हाई ईजिली डाइजेस्टिबल भी फूड होता है। इसके और फ़िश के फ़िश का जो लिवर ऑयल है वो विटामिन ए में बहुत ही रिच होता है, यानी कि उसमें विटामिन ए बहुत रिच होता है, विटामिन डी भी उसमें अंदर पाया जाता है। तो फॉर एग्जांपल कॉड, इसके अलावा cod liver cod liver oil यानी कि कॉड फ़िश का लिवर ऑयल भी बहुत ही रिच होता है विटामिन ए और डी में। इसलिए क्या होता है, जो कोस्टल एरिया के जो पास जो रहते हैं, यानी कि सी साइड एरियाज़ में जो लोग रहते हैं वो ज़्यादातर फ़िश को खाना पसंद करते हैं। आता है आपका एनिमल रेयर एट होम और in farms on large scale. जब हम एनिमल्स को घर पर पालते हैं, घर पर भी पालते हैं, बहुत से लोग अपना व्यवसाय भी करते हैं, बिजनेस करते हैं दूध वगैरह का, तो वो घर पर भी पालते हैं। और जब हम उसको लार्ज स्केल पर अपने बिजनेस के लिए पालते हैं तो हम उसको फार्म्स में पालते हैं। तो the branches of agriculture, agriculture की एक अदर ब्रांच, जैसे अभी आपने पढ़ा क्रॉप प्रोडक्शन पढ़ा, उसी तरह से the branch of agriculture which deals with the feeding, shelter, health and breeding of domestic animal is called animal husbandry. यानी कि एनिमल्स को अपने बिजनेस के लिए, अपने अपने उसके लिए फीडिंग मतलब अपने व्यवसाय के लिए पालना, बिजनेस के लिए पालना और उसको उसकी feeding, shelter, health, breeding, domestic करना डोमेस्टिक एनिमल का, तो उसे हम बोलते हैं एनिमल हस्बेंड्री। तो इसकी द एनिमल हस्बेंड्री में कई सारी प्रैक्टिस होती हैं, कई सारे, जैसे आपने अभी basic practice of crop production पढ़ा, उसमें आपने सेवन स्टेप पढ़े, तो सेवन स्टेप करके आपका जो क्रॉप्स है वो आपके पास आता है। इतने स्टेप्स आपको फार्मर्स करते हैं तब वो आपके पास साफ़ अनाज आपके पास आता है। इसी तरह से हम एनिमल्स को पालते हैं तो एनिमल्स के लिए हम क्या करते हैं, पहले तो हम उनको एनिमल्स को अच्छी तरह खाना देना है, उनको प्रॉपर फीडिंग करानी है एनिमल्स को, प्रॉपर शेल्टर देना है एनिमल्स को। इसके अलावा प्रिवेंशन भी देना है, यानी कि सुरक्षा भी करनी है उनकी, क्योर करना है डिजीज़ से उनको। नेक्स्ट आपका आता है प्रॉपर ब्रीडिंग ऑफ एनिमल्स, यानी कि एनिमल्स की प्रॉपर ब्रीडिंग, यानी कि उन जैसे संतानोत्पत्ति करना एनिमल्स की। तो इस तरह से हमें कई सारे स्टेप्स के द्वारा हम एनिमल हस्बेंड्री को हम अपने बिजनेस के रूप में लेते हैं। तो जब हम लार्ज स्केल पर करते हैं, डेयरी फार्म में करते हैं, तो हम कई सारे एनिमल्स को पालते हैं और उनकी प्रॉपर फीडिंग कराते हैं, प्रॉपर शेल्टर ऑफ प्रोवाइड कराते हैं, उनको prevention and cure of animal disease, disease से क्योर करते हैं। इस तरह से एनिमल हस्बेंड्री का स्टेप्स हम कंप्लीट करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा I think ये चैप्टर। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे। So good bye and take care.